Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। तो फाइनली काफ़ी इंतज़ार के बाद आज से मैं history of English literature को कवर करने जा रही हूँ और ये इस सीरीज़ की फर्स्ट वीडियो है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं anglo Saxon period के बारे में। तो anglo Saxon period जिसका स्पैन लगभग छः शताब्दियों यानी छः सेंचुरीज का रहा, फ्रॉम 410 टू 1066 एडी, इस पीरियड को डार्क एज के नाम से जाना जाता है क्योंकि सैक्सन इन्वेजन के अर्ली ईयर्स के रिटन सोर्स बिल्कुल रेयर ही मिले हैं। और it was a time of war जब रोमन ब्रिटानिया कई छोटे-छोटे किंगडम्स में बट रहा था। रिलीजियस कन्वर्जन यानी धार्मिक रूपांतरण हो रहा था और 790 के बाद न्यू इन्वेडर्स के अगेंस्ट तो कंटिन्यू लड़ाइयाँ ही हुई। तो अगर बात करें कि क्या ब्रिटिश नेशन जो हम देखते हैं आज, क्या ये हमेशा से था? क्या कोई ओरिजिनल इनहैबिटेंट्स थे ब्रिटेन के? तो हाँ, यहाँ के कुछ ओरिजिनल इनहैबिटेंट्स थे जो कब से थे ये पता नहीं, पर सबसे पहले यही लोग थे और इन्हें केल्ट्स या ब्रिटॉन्स कहा जाता था और इसी से ब्रिटेन का नाम भी पड़ा, ब्रिटॉन्स ब्रिटेन। और इसके बाद सबसे पहले आए थे रोमन्स जो कि 43 टू 410 एडी तक रहे। और जब यहाँ रोमन्स थे तो पिक्ट्स बहुत हमला कर रहे थे और फिर दूसरी तरफ खुद रोम पर काफी हमले हो रहे थे और साम्राज्य बिखर रहा था। तो रोमन को अपने घर के मामले सुलझाने के लिए ब्रिटेन छोड़कर वापस रोम जाना पड़ा और अब ब्रिटेन अपने आप को इन्वेडर्स से बचाने के लिए अकेला पड़ गया। और अगर बात करें कि एंग्लो सैक्सन ब्रिटेन कैसे आए, तो इसके पीछे क्लाइमेट चेंज का काफ़ी इन्फ्लुएंस था। 400 एडी के बाद यूरोप का एवरेज टेम्परेचर आज से लगभग एक डिग्री ज़्यादा था और ब्रिटेन में ग्रेप्स उगाए जा सकते थे और वार्मर समर्स का मतलब बेटर क्रॉप्स। और दूसरी तरफ पोलर आइस के मेल्ट होने से लो एरियाज में बाढ़ आने लगी, जो अभी के डेनमार्क, हॉलैंड और बेल्जियम है। तो वहाँ के लोग लैंड्स की तलाश में लग गए और रोमन्स के डिपार्चर के बाद ब्रिटेन एक डिफेंसलेस और इनवाइटिंग प्रॉस्पेक्ट था। तो अब यहाँ आए एंगल्स, सैक्सन्स, जूट्स और इनका इन्वेजन रोमन्स के डिपार्चर से पहले ही शुरू हो चुका था और सैक्सन्स को तो खुद ब्रिटेन ने इन्वेजन से प्रोटेक्ट करने के लिए बुलाया था।
तो इन तीन ट्राइब्स में जूट्स तो ज़्यादा दिन के लिए नहीं टिके, पर एंगल्स और सेक्सन्स ने 600 सालों तक शासन किया। तो ये जो एंग्लो सेक्शंस थे, ये जर्मनिक पीपल्स के डिसेंडेंट्स थे, वंशज थे, और ये नॉर्दर्न जर्मनी से फिफ्थ सेंचुरी में ब्रिटेन आए और ये लोग ओल्ड इंग्लिश बोलते थे। और सिंस ये नॉर्दर्न जर्मनी से आए थे तो ओल्ड इंग्लिश काफ़ी हद तक जर्मन लैंग्वेज से मिलती जुलती है। और अगर बात करें कि ये सारी चीज़ें हमें आज कैसे पता, तो ये सब हमें संत बेडे द वेनरेबल, जिन्हें बेडे या बैडा या बेडा के नाम से भी जाना जाता है, जो कि एक एंग्लो सैक्सन थियोलॉजियन और हिस्टोरियन थे, और इन्हें इनके वर्क हिस्टोरिया इक्लेसियास्टिका जेंटिस एंग्लोरम यानी ecclesiastical history of the English people के लिए जाना जाता है, जो कि एंग्लो सैक्सन ट्राइब के क्रिश्चियनिटी में तब्दीली के लिए एक महत्वपूर्ण स्रोत है। और इन्होंने ही बताया था कि एंग्लो सैक्सन्स के तीन कबीले थे और एंगल्स लैंड के ही नाम पर इंग्लैंड का नाम इंग्लैंड पड़ा। सैक्सन्स सैक्सोनी नाम की जगह से आए और ज्यूट्स आए डेनमार्क से। आर्कियोलॉजिकल एविडेंस से ये पता चलता है कि जर्मेनिक एरिया से यूरोप आने वाले पहले माइग्रेंट्स फ्रीशिया के निवासी थे और इन्होंने 410 सेंचुरी में रोमन विड्रॉल का विरोध भी किया और बार-बार कई बार हुए सेटलमेंट से इंग्लैंड आठ भागों में बट गया। इसेक्स, ससेक्स और वेसेक्स ये सेक्शंस में इंक्लूडेड थे। East Anglia, Middle Anglia, Mercia और नॉर्थम्ब्रिया ये एंगल्स में और केंट जो कि ज्यूट्स में। तो एथनिकली ये जो एंग्लो सैक्सन्स थे ये एक्चुअली में ब्रिटन और फिर बाद में आए विकिंग और डैनिश इन्वेडर्स के एडमिक्सचर को रिप्रेजेंट करते हैं। अब एंग्लो सैक्सन वेरियस किंगडम के लोग अलग-अलग डायलेक्ट्स बोलते थे जो समय के साथ इवॉल्व हुई और आज उसे ओल्ड इंग्लिश कहते हैं। अब अगर बात करें लिटरेचर की, तो पहले ये एंग्लो सैक्सन लिखते नहीं थे। लिखना इन्होंने सेवेंथ सेंचुरी से शुरू किया। उसके पहले ये ओरली सुनते सुनाते थे, लिखना भी इन्होंने रोमन से ही सीखा था।
और एंग्लो सैक्सन सोसाइटी में पोएट को बहुत वैल्यू दी जाती थी, जिन्हें स्कॉप कहा जाता था, जो अपने वर्क में सोशल और कल्चरल वैल्यूज को डिस्कस करते थे और किसी पर्सन की डेथ के बाद अपनी पोएम्स में उनकी रेपुटेशन को मेंटेन करते। कैडमन्स हिम, जिसे सेवेंथ सेंचुरी में कंपोज किया गया था, बीडे के अकॉर्डिंग इसे ही इंग्लिश की ओल्डेस्ट सर्वाइविंग पोएम माना जाता है। इसके अलावे बियोवुल्फ नाम की एपिक पोएम, जिसमें 3182 लाइंस हैं, ये Old English literature की मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट ऑफन ट्रांसलेटेड वर्क है और इसे शायद 975 से 1025 सेंचुरी के बीच कंपोज किया गया था। अगर बात करें कि Old English literature में क्या-क्या शामिल था, तो इसमें सरमन्स यानी उपदेश, saints lives, biblical translations, translated Latin works of the early church fathers, Anglo-Saxon chronicles, history works, laws, wills and legal works, practical works on grammar, medicine, geography और पोएट्री इंक्लूडेड थे। अब आगे हम बात करेंगे लिटरेरी फीचर्स के बारे में, लैंग्वेज के बारे में, ओल्ड इंग्लिश पोएट्री के बारे में, देन अदर पोएट्री और फिर एट द एंड प्रोज के बारे में। और सिंस मैं आपको यहाँ एकदम इजी लैंग्वेज में समझा रही हूँ तो सनफ्लावर्स बस ध्यान से सुनते जाओ। तो सबसे पहले बात करते हैं लिटरेरी फीचर्स की। तो इसमें हम कुछ इसे टॉपिक वाइज डिस्कस करेंगे, जिसमें कि फर्स्ट है पैगन ओरिजिन्स। तो पैगन क्या है? पैगन को लेट लैटिन पैगनस से डिराइव किया गया है, जिसे रोमन एम्पायर के एंड में उन लोगों को डिनोट करने के लिए यूज किया जाता था जो क्रिश्चियनिटी, जुडाइज्म और इस्लाम को छोड़कर कोई और रिलीजन की प्रैक्टिस करते थे। और जो अर्ली क्रिश्चियंस थे वे इस टर्म को हर नॉन क्रिश्चियन के लिए यूज करते थे जो किसी और देवी देवता की पूजा करते हों। तो इस पीरियड की अधिकतर पोएम्स में पैगन पास्ट के फीचर्स देखने को मिलते हैं, इन पार्टिकुलर विटसित और बियोवुल्फ में। तो जो अर्लीस्ट पोएम्स थी उनकी थीम्स का ओरिजिन इंग्लिश पीपल्स के कॉन्टिनेंटल होम से हुआ और यही थीम्स स्कॉप्स के द्वारा यूज की जाती थी, जो मैंने शुरू में बताया कि किसी के मरने पर गाते थे।
पर जैसे जैसे टाइम बीता, क्रिश्चियन आइडियाज़ ने पैगन को इन्फ्लुएंस करना शुरू कर दिया और चूंकि पैगन्स का मैनर बचा रहा, लेकिन किसी पोएट्री को एज अ पैगन रिफर करना इम्पॉसिबल है। नेक्स्ट लिटरेरी फीचर है एनोनिमस ओरिजिन्स। तो जितने भी ओल्ड इंग्लिश पोएट्स थे उनमें सिर्फ दो पोएट्स का डायरेक्ट मेंशन है, दैट इज कैडमन, जबकि एक भी पोएम का श्रेय डेफिनेटली उन्हें नहीं दिया गया है, और दूसरे पोएट थे साइनेवुल्फ। इन्हें इस फैक्ट के लिए जाना गया कि उन्होंने अपनी चार पोएम्स के एंड में र्यूनिक लेटर्स में साइन किया। इनके अलावे किसी पोएट का नाम नहीं पता और प्रोज बहुत बाद में आया जिसमें कई केसेस में ऑथरशिप एस्टैब्लिश की गई थी। नेक्स्ट लिटरेरी फीचर है द इमिटेटिव क्वालिटी। तो अधिकतर प्रोज और कुछ पोएट्री भी लैटिन से अडेप्ट की गई, ट्रांसलेट की गई और ट्रांसलेशन के लिए फेवरेट वर्क्स थे books of the Bible, the lives of the saint इत्यादि। कुछ केसेस में तो ओरिजिनल वर्क को ही बस जैसे का तैसा ट्रांसलेट कर दिया जाता था, जबकि कुछ में मटेरियल को रीशेप किया गया, एक्सपैंड और कमेंट्स ऐड किए गए। और फोर्थ और लास्ट लिटरेरी फीचर है द मैन्यूस्क्रिप्ट्स। तो इस पीरियड के लगभग 400 मैन्यूस्क्रिप्ट्स सर्वाइव कर पाए हैं, जिनमें से 189 को मेजर माना गया है। और चार मेजर मैन्यूस्क्रिप्ट्स की अगर बात करें तो पहली थी द जूनियस मैन्यूस्क्रिप्ट, जिसे कैडमन मैन्यूस्क्रिप्ट के नाम से भी जाना जाता है और ये बिब्लिकल नैरेटिव पर बनी पोएम्स की कलेक्शन है। इसे 1655 में पहली बार प्रिंट किया गया। नेक्स्ट है द एग्जिटर बुक, जो कि एक एंथोलॉजी है और इसे 11th सेंचुरी में एग्जिटर कैथेड्रल यानी cathedral church of Saint Peter in Exeter में दान दे दिया गया था और ये वही है। नेक्स्ट है द वर्सेली बुक, जिसमें पोएट्री और प्रोज दोनों शामिल हैं। और फोर्थ है द बियोवुल्फ मैन्यूस्क्रिप्ट, जिसे कभी-कभी नॉवेल कॉडेक्स भी कहा जाता है, जिसमें मॉन्स्ट्रस थीम्स की प्रोज और पोएट्री शामिल है, इंक्लूडिंग बियोवुल्फ। अब नेक्स्ट टॉपिक है द लैंग्वेज। तो Old English literature की जो लैंग्वेज है उसे पढ़ने में काफ़ी दिक्कत आती है, और वो इसलिए कि जो लैंग्वेज थी वो आज से बिल्कुल अलग है। इसकी वोकैबुलरी का एक बहुत बड़ा पार्ट नेटिव है, जबकि कुछ हिस्सा लैटिन से भी बोरो किया गया है।
और इसके ग्रामर में आज के कंपैरिजन में डिक्लाइनेबल नाउन्स, प्रोनाउंस और एडजेक्टिव और विस्तृत वर्बल सिस्टम दिखता है। उस समय चार मेन डायलेक्ट्स थे। फर्स्ट नॉर्थम्ब्रियन, जिससे पहली बार लिटरेचर प्रोड्यूस किया गया। सेकंड मेडिकल, जो मिडलैंड्स की लैंग्वेज थी। केंटिस, जो साउथ ईस्ट की लैंग्वेज थी, और वेस्ट सैक्सन, जो अल्फ्रेड की लैंग्वेज थी, और वेसेक्स में पॉलिटिकल सुपरमेसी के कारण ये लैंग्वेज ही स्टैंडर्ड बनी और अधिकतर टेक्स्ट्स जो प्रिजर्व किए गए इसी लैंग्वेज में हैं। अब बात करते हैं ओल्ड इंग्लिश पोएट्री की। तो ओल्ड इंग्लिश पोएट्री को दो स्टाइल्स या दो फील्ड्स में बांटा गया, द हीरोइक जर्मनिक और the Christian. Old English verse को मॉडर्न एनालिसिस के द्वारा ही समझा जा सकता है और इसे समझने के लिए कई थ्योरीज आई, पर first widely accepted theory Edward Sievers के द्वारा दी गई। इसके अलावे ओल्ड इंग्लिश पोएट्री में दो पोएटिक फिगर्स कॉमनली पाए जाते हैं। फर्स्ट है केनिंग, यानी an often formulaic phrase that describes one thing in terms of another. जैसे बियोवुल्फ में सी यानी समुद्र को द वेल रोड कहा गया है। और सेकेंड पोएटिक फिगर था litotes, a dramatic understatement employed by the author for ironic effect. इसके अलावे जे आर आर टॉल्किन ने अपने 1940 के एसे ऑन ट्रांसलेटिंग बियोवुल्फ में ओल्ड इंग्लिश पोएट्री के कई फीचर्स को डिस्क्राइब किया है। तो भले ही ओल्ड इंग्लिश पोएट्री लिखी गई और लिटरेट है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि ये एक ओरल क्राफ्ट थी जिसे स्कॉप के द्वारा हार्प यानी वीणा की मदद से परफॉर्म किया जाता था। अब बात करते हैं ओल्ड इंग्लिश पोएट्री की मोस्ट इम्पॉर्टेंट पोएम बियोवुल्फ के बारे में। तो इस पोएम की थीम कॉन्टिनेंटल जर्मनिक है और ये संभावना है कि ये अपने प्रेजेंट वर्जन के कॉम्पोजिशन के बहुत पहले ही गीत का नैरेटिव पोएम का सब्जेक्ट थी। यहाँ ध्यान देने की बात ये है कि इंग्लैंड को इस पोएम में कहीं मेंशन नहीं किया गया है। हालांकि पोएम में बहुत कुछ ऐसा है कि जिसे पैगन यानी एंटी क्रिश्चियन माना जा सकता है, लेकिन एक्सटेंट वर्जन क्लियरली किसी क्रिश्चियन के द्वारा लिखा गया है। इसके एक्चुअल ऑथरशिप का कोई एविडेंस नहीं है और टेक्स्ट का डायलेक्ट वेस्ट सैक्सन है। हालांकि क्लियर एविडेंस मिलता है कि इसे किसी एंग्लियन डायलेक्ट में लिखा गया था, पर मर्शियन में लिखा गया या नॉर्थम्ब्रियन में लिखा गया ये अनसर्टेन है।
अब अगर बात करें बियोवुल्फ की स्टोरी क्या है, तो इसमें कई एपिसोड्स और डिग्रेशंस हैं कि नैरेटिव का एडिक्वेट सिनॉप्सिस देना पॉसिबल नहीं है। पर आउटलाइन में बियोवुल्फ एकेथोवो का बेटा था जो डेनमार्क की तरफ योद्धाओं के एक ग्रुप के साथ रवाना होता है और वहां डैनिश किंग रॉथगर को एक भयानक मॉन्स्टर ग्रेंडल से मुक्ति दिलाता है। उसके बाद ग्रेंडल की माँ अपने बेटे की डेथ का बदला लेने आती है, पर उसे भी मरना पड़ता है और बियोवुल्फ दावत पाकर और अवॉर्डेड होकर अपने नेटिव लैंड वापस आ जाता है और फिर वो गेटस का राजा बन जाता है। 40 साल तक बियोवुल्फ प्रॉस्पेरियस ढंग से शासन करता है और अंत में एक ड्रैगन को मारता है जिसने उसकी लैंड को तबाह किया था। लेकिन इस युद्ध में वो खुद भी बहुत घायल होकर मर जाता है और पोएम का एंड इस डेड हीरो की फ्यूनरल सेरेमनी से होता है। तो ये थी बियोवुल्फ की स्टोरी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे अदर पोएट्रीज की, पोएट्री के फीचर्स की और then the most important English prose की, जिसमें कि हम अलग-अलग प्रोज राइटर्स के बारे में भी जानेंगे। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो को अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। Thank you.